नमस्कार, अगर आपके खेत इस टाइम पर खाली हो चुके हैं या फिर आपके आने वाले लगभग 10 से 15 दिन 20 दिन के अंदर खेत खाली होने वाले और आपके दिमाग में एक बात चल रही है कि भैया अब हमारे जो ये खेत खाली हो चुके हैं इनके अंदर हम ऐसी कौन सी फसल लगाएं जो कम दिनों में बढ़िया पैसे दे के जाए और आगे हमारे जो खरीफ सीजन में लगने वाली फसलें हैं उनकी भी टाइम के ऊपर बुआई हो जाए। तो आज इस वीडियो में कुछ ऐसी चुनिंदा फसलें बताऊंगा जिनको मेरे बताए अनुसार आप अपने खेतों के अंदर इस टाइम पर लगाते हो तो भैया एक तो गर्मियों के मौसम में उन फसलों का उत्पादन वो बढ़िया निकलेगा, साथ ही एक छोटे टाइम पीरियड के अंदर आप एक बढ़िया उत्पादन के साथ साथ बढ़िया पैसे भी कमाओगे। तो नमस्कार, मैं इंद्रपाल यादव और आप देख रहे हैं देश का सबसे विश्वसनीय फार्मिंग यूट्यूब चैनल Desh ki Jaan Hamare kisan. अगर अभी तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर हमारी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे किसान भाइयों तक भी शेयर कीजिए। तो चलिए अब हम बात करते हैं गर्मियों के मौसम में लगाई जाने वाली कुछ चुनिंदा फसलें। अब फसलें भैया दो तरह की होंगी, एक होगी परंपरागत जो अपनी ट्रेडिशनल क्रॉप होती बहुत छोटे टाइम पीरियड के अंदर बढ़िया पैसे कमाने वाली। दूसरी में कुछ ऐसी वेजिटेबल क्रॉप बताऊंगा जो विशेषकर गर्मियों के अंदर एक तो उनके उत्पादन के ऊपर गर्मी का ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े, मतलब उनसे बढ़िया उत्पादन भी लिया जा सके। और साथ ही रही बात रेट की, तो रेट उनके पूरे साल के अंदर सबसे ज़्यादा इसी टाइम पर आपको मिलेंगे जब ये फसलें आपकी तैयार होकर बाजार में जाएगी। तो भैया सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं कुछ चुनिंदा परंपरागत फसलें, क्योंकि बहुत से किसान ऐसे होते हैं ना वो रोजाना का झंझट नहीं पालते हैं, क्योंकि सब्जी फसलें अधिकतर ऐसी होती है भैया उनको तो आप एक बार लगा देते हो तो जब वो तैयार होती है तो उनकी कंटिन्यू आपको हार्वेस्टिंग करनी पड़ती है, मतलब पर डे या फिर एक दिन छोड़ के एक दिन आपको मंडी के अंदर जाना होता है उनकी तुड़ाई करके। कुछ ऐसी फसलें होती हैं जिनको एक बार आप लगाओ 60 70 80 दिन के बाद उनको तुड़ाई करो और सीधे उनको बाजार के अंदर ले जाओ, तो उनके अंदर पहले नंबर पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा भैया इस टाइम पर अगर आपके खेत खाली हो चुके हैं तो आप मूंग की बुआई कर दीजिए। गर्मियों का जो मूंग होता है ना वो शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप है, मतलब 60 और 70 दिन के बीच में ये जो मूंग है ना आपकी वो तैयार हो जाएगी। और इस मूंग की आप एक या दो बार तुड़ाई करके और फिर इसको आप एक बार में अपने खेत को खाली भी कर सकते हो। और रही बात रेट की, तो मूंग के अभी आप लोगों को पता है भैया दालों के रेट लगातार पिछले कई सालों से बहुत अच्छे मिल रहे हैं और विशेषकर मूंग के रेट तो सबसे ज़्यादा होते हैं। इसके अंदर बस आपको ये सावधानी रखनी कि बढ़िया क्वालिटी के आपको बीज लेने हैं और साथ ही इसके अंदर लगने वाली एक गंभीर बीमारी येलो मोजेक वाली आती है ना, उससे अपनी फसल को बचा के रखना है। व्हाइट फ्लाई जैसे रसचूसक जो कीट होता है ना, उनके लिए आपको टाइम टू टाइम स्प्रे करनी होगी। तो हमारे पास बहुत से किसान भाई कमेंट आ रहे थे भैया हमें इस टाइम के ऊपर लगने वाली जो मूंग की फसल है ना उसके बारे में बताइए। इसके ऊपर हमारे चैनल के ऊपर एक सेपरेट वीडियो ऑलरेडी पहले से ही बना हुआ है, आप उसको देख सकते हो, देख के और आप अपनी मूंग की बुआई कर सकते हो। दूसरा भैया आप इस टाइम पर उड़द की भी बुआई कर सकते हो।
जिस तरह से मूंग की लगातार हमारे देश के अंदर दालों के अंदर डिमांड होती है, उसी तरह उड़द की भी उतनी ही डिमांड होती है और उड़द के भी बहुत अच्छे रेट आपको मिल रहे होते हैं और वही शॉर्ट ड्यूरेशन ये भी क्रॉप है। इसके अलावा अगर आप लंबे टाइम के लिए कोई फसल लगाना चाहते हो, अप्रैल के महीने में कपास कॉटन की बुआई कर सकते हो। देखिए कॉटन के लगातार पिछले कई सालों से जो रेट है ना इंटरनेशनल मार्केट में बहुत तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं। अभी भी अगर आप जाके देखोगे तो मंडियों के अंदर कॉटन के जो रेट हैं वो सात हज़ार से साढ़े सात हज़ार रुपये पर क्विंटल के हिसाब से है। ये तो हुई कुछ परंपरागत फसलें। अब बात करते हैं कुछ ऐसी वेजिटेबल क्रॉप, कुछ ऐसी सब्जी फसलें जिनको इस टाइम पर अगर अपन लगाते हैं तो भैया गर्मियों के अंदर एक तो वो जल्दी से जल्दी तैयार होकर बाजार के अंदर चली जाए, दूसरा उनके जो रेट है ना वो पूरे साल के अंदर सबसे बढ़िया मिले। तो उसके अंदर मैं पहले नंबर पर फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखूंगा, जितनी जल्दी हो सके आप हरा धनिया की बुआई कर लीजिए। जी हाँ, हरा धनिया है ना गर्मियों के मौसम में सबसे ज़्यादा महंगा बिकता है भैया। इसके रेट है ना सौ रुपये किलो भी हो सकते हैं तो तीन सौ रुपये किलो भी हो सकते हैं। इसके अंदर बस आपको ये सावधानी रखनी कि इसको जितना जल्दी करोगे ना उतनी जल्दी ये जर्मिनेट हो जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे गर्मी आप लगातार बढ़ती चली जाएगी ना इसके अंदर जर्मिनेशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। और साथ ही जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है ना उस टाइम पर इसके अंदर पीले पत्ते वाली समस्या भी होती है। इसमें आप दो तरह का इरीगेशन सिस्टम अपना सकते हो। एक तो आप इसमें फ्लड इरीगेशन नीचे से खुला पानी दे सकते हो, दूसरे इसमें जो मिनी स्प्रिंकलर होते हैं ना वो सबसे ज़्यादा कामयाब होते हैं। अगर आप मिनी स्प्रिंकलर लगाते हो ना तो उससे भैया एक तो आपके बीज है ना वो ज़्यादा संख्या में जर्मिनेट होंगे और साथ ही वो जल्दी जर्मिनेट होंगे और आगे चलकर जो इसके अंदर लगने वाली जो पीलापन वाली समस्या है ना वो भी कहीं ना कहीं मिनी स्प्रिंकलर वाले खेतों के अंदर कम देखने को मिलती है, क्योंकि उस एरिया का उस खेत का जो टेम्परेचर है ना वो बाहर की तुलना में थोड़ा कम हो जाता है मिनी स्प्रिंकलर की बदौलत। इसके अलावा मेरी दूसरी फेवरेट फसल है गर्मियों के सीजन के लिए भैया टिंडा, जिसको देसी टिंड से भी बोला जाता है ना। इस टाइम पर अगर आप मार्च के महीने में, अप्रैल के महीने में ये टिंडे की बुआई करते हो और ये टिंडा जब तैयार होकर बाजार में जाता है ना उस टाइम पर भैया लगभग आपको सत्तर से सौ रुपये किलो के बाजार भाव मिलेंगे। लेकिन इसके अंदर भी कंडीशन अप्लाई है, आपको अपने खेत के अंदर ना देसी खाद डालना होगा। अब जितना ज़्यादा आपके खेत के अंदर देसी खाद मतलब कार्बनिक तत्व होंगे, उसके अंदर कार्बन की मात्रा ज़्यादा होगी मिट्टी में, उतना ही इसके अंदर बेल है ना अच्छे से फैलेगी, उतनी अच्छी बेल इसके अंदर चलेगी। और टिंडे की एक खासियत होती है, टिंडे की जितनी शानदार हरी भरी बेल होती है ना उतनी इसके अंदर लगने वाले जो टिंडे है ना वो कच्चे रहते हैं। और जितने कच्चे और जितने शानदार हरे टिंडे होंगे, उसके अंदर रूहेदार होंगे, उतने इसको मंडी भाव ज़्यादा मिलते हैं। तो भैया आप अच्छे से खेत की तैयारी करके और बढ़िया क्वालिटी का सीड लेकर टिंडे की भी बुआई कर सकते हो इस टाइम के ऊपर। इसके अलावा अगली जो मेरी फेवरेट फसल है वो है खीरा। देखिए जो इस टाइम के ऊपर खीरे बाजार के अंदर आ रहे हैं ना वो पॉली हाउस के, नेट हाउस के आ रहे हैं, या फिर जो फरवरी में जनवरी महीने में लगाए गए थे टनल विधि से वो खीरे आ रहे हैं।
अब इस टाइम के ऊपर आप जो खीरे लगाओगे वो खीरे कब चलेंगे? वो चलेंगे अप्रैल के लास्ट में या फिर मई के महीने। और उस टाइम तक खीरे जो पॉली हाउस नेट हाउस के आ रहे होते हैं ना वो खत्म हो चुके होते हैं, क्योंकि पॉली हाउस और नेट हाउस के अंदर ना गर्मियों के मौसम के अंदर सोलराइजेशन किया जाता है। वहाँ पर खीरे की जो बेल है ना वो ख़त्म कर दी जाती है और सोलराइजेशन के लिए पॉली हाउस को खाली कर लिया जाता है। तो आपके पास बहुत अच्छा मौका होता है उस टाइम के ऊपर खीरे का बढ़िया रेट मिल रहे होते हैं। इसको आप नीचे ज़मीन के ऊपर फैला दीजिए ताकि जब आगे गर्म हवाएं चलेंगे ना उससे आपकी बेल प्रभावित ना हो। अगर ऊपर आपकी बेल चढ़ी होंगी तो गर्म हवाओं से ना कहीं ना कहीं आपकी बेल है वो सूखने का खतरा होता है। तो इसको आप नीचे ज़मीन के ऊपर फैला दीजिए। इसको आप क्यारियों में भी लगा सकते हो, इसको आप धोरे निकाल के भी बुआई कर सकते हो, इसको आप बेड के ऊपर भी लगा सकते हो, मेड़ के ऊपर भी लगा सकते हो। फिर इससे अगली मेरी फेवरेट फसल है भैया, आप करेले की बुआई कर लीजिए। आप नीचे ज़मीन में धोरे निकाल कर या फिर आप बेड निकाल के तीन फीट बाई तीन फीट बेड के बीच की जो दूरी है ना उसका अंतर रख के और आप करेले की बुआई कर लीजिए। करेले की बेल को आप नीचे ज़मीन के ऊपर फैलने दीजिए, उसके अंदर से जो लगने वाले जो उसके अंदर फ्रूटिंग आएगी ना बहुत शानदार आएगी, बहुत गजब आएगी। एक तरफ तो जहाँ पे आपको उत्पादन ज़्यादा मिलेगा वहीं पे आपको मंडी के अंदर रेट भी अच्छे मिलेंगे। तो भैया आप करेले की भी बुआई कर सकते हो। इसके अलावा इस टाइम पर भैया आप नीचे ज़मीन के ऊपर बेलवर्गीय फसलों के अंदर अगर अपन बात करें तो लौकी की बुआई कर सकते हो। देखिए लौकी की डिमांड है ना वो पूरे साल भर बनी रहती है और दूसरी लौकी को आप किसी भी मंडी में देश के किसी भी कोने में बड़ी आसानी से बेच सकते हो। अगर लौकी को दस रुपये किलो के भी रेट मिल जाते हैं तो इस टाइम की लगी हुई लौकी है ना उसको उत्पादन बहुत ज़्यादा निकलता है। आप लौकी की बुआई कर सकते हो। इसके अंदर आप लंबी वाली लौकी लगा सकते हो, गोल वाली लौकी लगा सकते हो। इसके अंदर आपको बढ़िया क्वालिटी के सीड लेने हैं उनको लेके और आप धोरे निकाल कर लगा दीजिए। एक धोरे से दूसरे धोरे की जो अपन को दूरी रखनी है वो लगभग आप 10 फीट रखिए, क्योंकि इसके अंदर जो बेल है ना वो दूसरी बेल वर्ग की फसलों की तुलना में ज़्यादा दूर तक फैलती है। इसके अलावा आप इस टाइम पर तोरई या गिलकी भी लगा सकते हो। तोरई और गिलकी है ना इसके भी रेट भैया पूरे साल भर कभी भी बीस रुपये किलो से रेट नीचे नहीं आते हैं। और गर्मियों की अगर अपन बात करें जो इस टाइम के ऊपर आप जो तोरई और लौकी लगाओगे ना इनकी तो डिमांड सबसे ज़्यादा बनी रहती है और सबसे ज़्यादा रेट भी इन्हीं को मिलते हैं। इसके अंदर भी आपको क्या करना, वही नीचे धोरे निकाल लेने, एक धोरे से दूसरे धोरे की जो दूरी है वो आपको छः फीट रखनी है। अगर इसमें आप इंटरक्रॉपिंग करना चाहो, एक धोरे से दूसरे धोरे के बीच की जो छः फीट का जो बीच का हिस्सा बचा हुआ है ना उसमें आप पालक की बुआई कर सकते हो, उसके अंदर आप धनिया की बुआई कर सकते हो, या फिर आप कोई भी ऐसी मेथी वगैरह है ना छोटी जिसको लगभग 25-30 दिन के अंदर जो तैयार हो जाए और उसको आप एक बार में उखाड़ के और बेच सको, जब तक उसके अंदर बेल ना चले तब तक, तो आप ये भी इंटरक्रॉपिंग कर सकते हो। तो ये तो हुई कुछ बेल वर्गीय सब्जी फसलें। अब बात करते हैं कुछ दूसरी सब्जी फसलों की। तो उसके अंदर भैया आप गर्मियों के मौसम में भिंडी की बुआई कर लो।
भिंडी की डिमांड पूरे साल भर बनी रहती है, बीस रुपये किलो से नीचे भिंडी कभी नहीं जाती है। इस टाइम की लगी हुई भिंडी है ना, वो बहुत ज़्यादा उत्पादन देती है। इसके अंदर बस आपको क्या करना है, थोड़ा यार भिंडी तोड़ते वक्त परेशानी आती है। इस टाइम के ऊपर अगर आप बाजार के अंदर जाके देखोगे तो भैया भिंडी के जो बाजार भाव है ना, साठ सत्तर रुपये किलो मिल रहे हैं। और ये भिंडी कौन सी चल रही है, जो जनवरी महीने में लगाई गई थी ना, वो भिंडी इस टाइम के ऊपर बाजार में आ रही। अब भिंडी जो इस टाइम के ऊपर अपन लगा रहे हैं, हो सकता है जब ये भिंडी तैयार होकर बाजार में जाएगी उस टाइम पर इनको थोड़े रेट कम मिले, लेकिन उसका उत्पादन कितना ज़्यादा निकलेगा। दूसरा, इस टाइम की जो भिंडी लगी है ना भैया, वो बहुत लंबे टाइम तक चलेगी। आगे जब बरसाते होंगे ना, उस टाइम के ऊपर भिंडी के दोबारा से रेट साठ सत्तर रुपये किलो हो जाते हैं। उस टाइम के ऊपर ये लगी हुई भिंडी है ना, वही आगे तक सर्वाइव कर पाती है। तो भैया आप भिंडी की बुआई कर सकते हो। इसके अलावा आप टमाटर की बिजाई कर लीजिए। देखिए पिछले साल गर्मियों के मौसम में टमाटर के रेट है ना दो सौ रुपये किलो, ढाई सौ रुपये और तीन सौ रुपये किलो तक चले गए थे। हो सकता है अब की बार वो रेट आपको दोबारा से ना मिले। ऑन एवरेज रेट बताऊं तो टमाटर के भैया गर्मियों के मौसम में ना बीस रुपये किलो से और पचास रुपये किलो के बीच में अक्सर रेट मिल जाते हैं। अगर ये रेट भी आपको मिल जाते हैं तो एक कैरेट है ना वो बीस बाईस किलो की होती है, अगर वो हज़ार रुपये की बिक जाती है तो भैया इस टाइम की लगे हुए जो टमाटर हैं ना उनका उत्पादन कितना तांडव निकलता है। तो मेरा मानना है इस टाइम के ऊपर आप ज़्यादा ना थोड़े हिस्से में टमाटर जरूर बो लीजिए। इसके अलावा आप हरी मिर्ची की बुआई कर सकते हो। हरी मिर्ची की डिमांड है ना पूरे साल, साल के तीन सौ पैंसठ दिन बनी रहती है। देश के किसी भी मंडी में आप किसी भी हिस्से में बड़ी आसानी से बेच सकते हो। इसके अंदर ये होता है कि आज हरी मिर्ची अस्सी रुपये किलो बिक रही है, हो सकता है वो तीस चालीस रुपये किलो बिकने लग जाए अगले महीने में, लेकिन उससे अगला महीना जब आएगा ना उस टाइम के ऊपर फिर दोबारा हो सकता है कि वो अस्सी से सौ रुपये किलो बिक जाए। इसकी यही खूबसूरती है। हरी मिर्ची से ना लाखों रुपए पर एकड़ के बड़ी आसानी से कमाए जा सकते हैं। इसके अंदर बस आपको अपनी फसल को लीफ कर्ल वायरस होती है ना, जो जो सकिंग पेस्ट द्वारा लगती है, जो बीमारी आती है, इसके अंदर जो ऊपर से पत्ती है ना मुरेडिया टाइप हो जाती है, एकदम यूँ भिच जाती है, उससे अपनी फसल को बचा के रखना है। उसके लिए आपको टाइम टू टाइम अपनी फसल के अंदर से खरपतवार को निस्तारण करके रखना है। दूसरा स्प्रेइंग शेड्यूल है ना वो भी टाइम टू टाइम आपको करके रखना होगा। आप हरी मिर्ची से बढ़िया पैसे कमाओगे, डेफिनेटली आप लगा लीजिए। इसके अलावा गर्मियों के मौसम में सबसे ज़्यादा रेट देने वाली और एक सब्जी फसल है वो है भैया फूल गोभी। बस इस टाइम की लगी हुई फूल गोभी ना उसके अंदर आपको स्प्रे जरूर दो चार फालतू करनी पड़ेगी, क्योंकि उसके अंदर इल्लियों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। अगर अपनी फसल को आप सही से मैनेज कर लेते हो, उसके अंदर आप टाइम टू टाइम स्प्रे कर लेते हो, तो भैया फूल गोभी जो इस टाइम की लगी है ना आगे चलकर आपको बहुत बढ़िया पैसे देंगे। आप फूल गोभी जरूर लगाइए। फिर इसके अलावा आप कुछ छोटी सब्जी फसलें भी लगा सकते हो गर्मियों के मौसम में, जिनकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है, जैसे कि आप पुदीना लगा लीजिए। इसके अलावा आप मेथी भी लगा सकते हो, जो हरी वाली मेथी होती है ना सब्जी वाली, वो भी लगा सकते हो। इसके अलावा आप पालक की भी बुआई कर सकते हो। पालक के भी लगभग बीस रुपये किलो से नीचे गर्मियों के अंदर रेट आते नहीं है। इसके अलावा आप मूली की भी बुआई कर सकते हो। मूली की भैया पूरे साल भर डिमांड रहती है और विशेषकर गर्मियों के मौसम में मूली की जो सप्लाई कम हो जाती है।
और सलाद के अंदर ना भैया बहुत ज़्यादा इसकी डिमांड बढ़ जाती है, तो मूली से भी आप बढ़िया पैसे कमा सकते हो। ये कुछ चुनिंदा मेरी सब्जी फसलें हैं, कुछ परंपरागत फसलें, इनको लगा के आप गर्मियों के मौसम में बढ़िया पैसे कमा सकते हो। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।